नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में। दोस्तों, ये बात किसी से छुपी नहीं है कि किस तरह से कांग्रेस में अलग-अलग राज्यों में इस टाइम पर अंतर्कलह सामने आ रही है कांग्रेस की, और खास करके पंजाब में कैप्टन अमरिंदर और सिद्धू को लेकर। लेकिन ठीक ऐसा ही कुछ दोस्तों अब हरियाणा में भी देखने को मिल रहा है। और इसी बीच हरियाणा कांग्रेस में तनातनी को लेकर गृहमंत्री अनिल विज ने ली है चुटकी, कहा का से कांग्रेस और का से कलह है। जी हाँ, कांग्रेस में इन दिनों सब कुछ सही नहीं चल रहा है। पंजाब कांग्रेस में कलह पर कुछ सहमति बनने के आसार दिखे ही थे कि हरियाणा में पार्टी में बगावत के सुर उठने लगे हैं। अब पार्टी की इस अंदरूनी खींचतानी पर गृह मंत्री अनिल विज ने तंज कसा है। विज ने कहा कि का से कांग्रेस और का से ही कलह भी आता है। विज ने कहा कि इनकी आपसी खींचातान हर राज्य में चल रही है और अब कांग्रेस टूटने की कगार पर है। विज ने कहा कि बढ़ती महंगाई को लेकर किसान रोष प्रदर्शन कर रहे हैं। यह प्रजातांत्रिक देश है, सबको आवाज उठाने का हक है, हमने कभी इस पर ऐतराज नहीं किया। वहीं कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला ने मोदी सरकार के कैबिनेट विस्तार के बयान पर कटाक्ष करते हुए विज से कहा है कि सुरजेवाला नकारात्मक से ग्रस्त हैं। कैबिनेट का विस्तार करना प्रधानमंत्री का विशेष अधिकार है। इनको हर बात पर कमेंट करने की बीमारी है, इन्हें मनोवैज्ञानिक से अपना इलाज करवाना चाहिए। किसान आंदोलन पर विज ने कहा, किसान आंदोलन करें, हमें इससे कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन बाकी पार्टियां यदि अपना प्रोग्राम कर रही हैं तो इसे रोकना ठीक नहीं है। बीजेपी ने अपने प्रोग्राम की घोषणा की है और वह करेगी। इससे पहले हरियाणा कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और अपना भारत मोर्चा के संयोजक डॉक्टर अशोक तंवर ने कहा कि गुटबाजी कांग्रेस के खून में है। पहले खुद उनको प्रदेश अध्यक्ष पद से हटाने के लिए पाँच साल तक जोर आजमाइश चली, अब कुमारी सैलजा के साथ ऐसा हो रहा है। तंवर ने कहा कि हालांकि सैलजा ने कभी मेरा साथ नहीं दिया, फिर भी जो उनके साथ हो रहा है वो गलत है। कांग्रेस के अनुभव के आधार पर तंवर ने कहा कि वह दावा करते हैं कि अभी सैलजा पद से नहीं हटाई जाएंगी, चुनाव से पहले जरूर कुछ हो सकता है। गुरुवार को एमएलए हॉस्टल में आयोजित प्रेस वार्ता में तंवर ने कांग्रेस समेत भाजपा पर जमकर हमला बोला। अगर राहुल फिर से अध्यक्ष बनेंगे तो क्या आप कांग्रेस में जाएंगे के सवाल पर तंवर ने कहा कि वह बड़ी मुश्किल से नरक से निकला है, अभी स्वर्ग में हूँ। तो साफ है दोस्तों कि हरियाणा में भी अब कांग्रेस की अंतर्कलह देखने को मिल रही है, जो कि देखते देखते बहुत बड़ा रूप भी ले सकती है, इसलिए कांग्रेस को इस पर घनिष्ठ विचार करने की जरूरत है। तो यही था वीडियो में, वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।